जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। दोस्तों, आज हम आपको ऐसे कुछ अद्भुत उपाय बताएंगे जिन्हें यदि आप करेंगे तो आपके घर में कभी भी धन की कोई कमी नहीं होगी और सारी दुनिया आपके कदमों में होगी। कहने का तात्पर्य यह है कि जहां पर भी आप जाएंगे वहां पर आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। हर जगह आपका आदर सम्मान होगा और देखा जाए तो आप राजा के समान अपनी जिंदगी व्यतीत करने लगेंगे। इसलिए आज का यह वीडियो बहुत ही ज्यादा खास है, बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, पास वाले बेल आइकन का बटन अवश्य दबाएं जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों, यदि आप कोई भी उपाय करते हैं तो उसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है आस्था। आप ईश्वर के ऊपर पूर्ण रूप से आस्था रखकर ही उपाय करें। देखिए, यदि आपको विश्वास है तो आप पत्थर में भी भगवान को ढूंढ सकते हैं और यदि आपको विश्वास नहीं है तो स्वयं भगवान भी आपके सामने आ जाएं, आप उन्हें पहचान नहीं पाएंगे। तो यदि आप इस उपाय को पूरे मन के साथ करते हैं तो ही आपको इसका पूरा फल प्राप्त हो पाएगा। आज का यह उपाय आपके मन को पूरी तरह से मजबूत बना देगा और मन तो मजबूत होगा ही, साथ ही साथ आप अंदर से हर समय खुश रहेंगे, आंतरिक रूप से खुश रहेंगे। और यदि आप आंतरिक रूप से खुश हैं तो कोई भी आपको बाहरी रूप से दुखी नहीं कर सकता। तो ध्यान से सुने, पानी एक ऐसी चीज है जो कि हर चीज में प्रवेश कर जाती है, यानी कोई भी वस्तु पानी की धारा को रोक नहीं सकती, यानी हर जगह समाहित हो जाता है। पानी अपने आप में पूरी तरह से स्वतंत्र होता है और पानी की एक खासियत यह है कि पानी जिसके साथ भी मिल जाता है उसी का स्वरूप धारण कर लेता है और उसी के समान फल प्रदान करने लगता है। पानी के माध्यम से आप अपने जीवन में आई हर समस्या का समाधान कर सकते हैं। यानी कि यदि आपके घर में कोई छोटा बच्चा है जिसका मन पढ़ाई में नहीं लगता है, माता पिता उसकी वजह से परेशान रहते हैं, तो ऐसे में आपको करना क्या है, एक कांच के ग्लास में आप पानी ले लें। पानी को ग्लास में डालते समय आपको अपने इष्ट देव को याद करना है, अपने मन में अपने इष्ट देव को स्थापित करना है और उस जल को देखते रहना है और आपको बोलना है कि अब मेरा मन पढ़ाई में लगने लगा है और अब मैं रोजाना इतने घंटे पढ़ाई करूंगा। अब मैं हमेशा ही अपनी क्लास में उच्च आने का प्रयास करूंगा। और सात बार आपको अपने इष्ट देव का नाम लेना है, इससे वह जल अभिमंत्रित हो जाएगा।
और फिर इस जल को आपको अपने बच्चे को पिला देना है। दोस्तों, विश्वास कीजिए, यह इतना शक्तिशाली है कि कुछ ही दिनों में आपको इसका फल देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपके घर में यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे कि अंधेरे में जाने से डर लगता है, तो इसी प्रकार से आपको एक गिलास साफ पानी लेना है। तो उस पानी को देखते हुए उसी प्रकार से अपने इष्ट देव का ध्यान करें और कहें कि मुझे अब अंधेरे में जाने से डर नहीं लगता। ऐसा कहकर उस पानी को उस व्यक्ति को पिला दें। यकीन मानिए, फिर कभी उस व्यक्ति को अंधेरे से डर नहीं लगेगा। नाम जप में बहुत ही ज्यादा शक्ति होती है दोस्तों, आप यकीन मानिए कभी भी आपको डर नहीं लगेगा और आपकी सभी समस्याओं का समाधान होने लगेगा। दोस्तों, जल जो है वो पंच तत्वों में से एक माना जाता है, जो कि हमारे पूरे शरीर में विद्यमान होता है। आपके शरीर में मौजूद पानी न केवल आपके शरीर को मजबूत बनाता है, बल्कि यह आपके चंद्रमा को भी मजबूत बनाने का कार्य करता है। चंद्रमा को जल का कारक ग्रह कहा जाता है, इसलिए चंद्रमा का शक्तिशाली होना बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक होने की वजह से हमारे जीवन में बहुत ही बड़ा किरदार निभाता है। यदि आप स्वयं भी किसी भी समस्या से परेशान हैं, तो आपको जल को देखते हुए अपने इष्ट देव को याद करना है और कहना है कि मुझे इस समस्या से कुछ ही दिनों में छुटकारा मिल जाएगा, और उस जल को अभिमंत्रित करके पी लेना है। ऐसा आपको सात दिनों तक करना है। आप सात दिन के भीतर ही इसका प्रभाव देखने लगेंगे और सातवें दिन तो आप बिल्कुल ही समस्या मुक्त हो जाएंगे। ये थी एक छोटी सी वीडियो। यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और कमेंट में जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम अवश्य लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।